अगर आपको भी कुछ इस प्रकार से wings couple chair name video edit करना है, आजा बॉस सिखा देंगे। तो चलिए अब इसका एडिटिंग सीख लेते हैं, लेकिन उससे पहले वीडियो अच्छा लगे लाइक कीजिएगा, सब्सक्राइब कीजिएगा, बेल आइकन को प्रेस कर दीजिएगा। तो चलिए अब आपको ले चलते हैं मोबाइल के स्क्रीन पर। सबसे पहले गूगल को ओपन करके आपको सर्च करना है wings couple chair name video editing by technical Sujit. कुछ इस प्रकार से लिख करके आप सर्च कीजिएगा। एक नंबर पे जो पोस्ट आएगा इसको आप ओपन कीजिएगा। उसके बाद नीचे चलिएगा, नीचे आपको देखने को मिल जाएगा प्रॉम्प्ट। यहाँ पर आपको दो प्रॉम्प्ट दे दिए हैं, जो आपको अच्छा लगे उसको आप सेलेक्ट कीजिएगा। उसके बाद कॉपी वाला बटन पे क्लिक करके कॉपी कर लीजिएगा। उसके बाद ऊपर चलिएगा, ऊपर आपको देखने को मिल जाएगा फोटो क्रिएटर, इस पर आप क्लिक कीजिएगा। अगर एड आएगा तो इसको कट कर दीजिएगा। अगर पहली बार इस वेबसाइट पे आए हैं तो सबसे पहले आपको लॉगिन होना पड़ेगा। हम पहले से ही लॉगिन करके हैं। अगर आपको लॉगिन करने नहीं आता है तो इस पर एक वीडियो बना करके अपलोड कर दिए हैं, लिंक दे देंगे नीचे, देख करके लॉगिन कर लीजिएगा। उसके बाद जिस प्रॉम्प्ट को अभी आप कॉपी किए उसको यहाँ पर पेस्ट कीजिएगा। उसके बाद यहाँ पर आपको थोड़ा बहुत चेंज करना होगा। यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएगा सुजीत। सुजीत के जगह पर जो आप नाम लिखना चाहते हैं उसको आप लिख सकते हैं। तो चलिए हम यहाँ से राहुल लिख लेते हैं, जैसे कि आप सब देख सकते होंगे। उसके बाद आगे आपको देखने को मिल जाएगा नेहा। लड़की के जगह पर जो आप नाम लिखना चाहते हैं उसको आप लिख सकते हैं। तो चलिए हम कुछ इस प्रकार से मुस्कान लिख लेते हैं। उसके बाद क्रिएट वाला बटन पे क्लिक कीजिएगा, थोड़ा सा वेट कीजिएगा, आपका फोटो बनकर तैयार हो जाएगा। अगर इसमें और कुछ भी चेंज करना चाहते हैं वो आपके ऊपर डिपेंड करता है कि आखिर इससे आप क्या बनवाना चाहते हैं। अगर आपके दिमाग में कुछ खुरपाती आता है तो चेंज करके आप बना सकते हैं। उससे पहले आपसे एक छोटा सा रिक्वेस्ट है, अगर अभी तक इंस्टा पे फॉलो नहीं किए हैं कर लेना भाई, लिंक दे देंगे नीचे। तो कुछ इस प्रकार से बना करके दे दिया, जैसे कि आप सब देख सकते होंगे बिल्कुल परफेक्ट तरीका से बना करके दे दिया है। अगर इनमें से आपको कोई सा भी फोटो अच्छा नहीं लगता है तो फिर से क्रिएट वाला बटन पे क्लिक करके फिर से नया चार फोटो बनवा सकते हैं। तो इनमें से जो फोटो आपको अच्छा लगे उस पर आप क्लिक कीजिएगा तो सबके सब अच्छा है। चार नंबर वाला जो फोटो है उस पर हम क्लिक कर देते हैं। उसके बाद थ्री डॉट लाइन पे क्लिक कीजिएगा, डाउनलोड पे क्लिक करके इसको आप डाउनलोड कर लीजिएगा। अगर इसको आप वीडियो बनाना चाहते हैं तो बनाने के लिए कट कीजिएगा, वी एन ऐप को ओपन कीजिएगा, लिंक दे देंगे नीचे, डाउनलोड करके ओपन कीजिएगा। उसके बाद प्लस वाला आइकन पे क्लिक करके न्यू प्रोजेक्ट पे क्लिक कीजिएगा, फोटो पे क्लिक कीजिएगा, जो फोटो अभी आप डाउनलोड किए उसको आप ऐड कीजिएगा।
ओरिजिनल पे क्लिक करके नौ बाई सोलह पे क्लिक कीजिएगा, फोटो पे क्लिक कीजिएगा, इसको आप छोटा कर दीजिएगा कुछ इस प्रकार से। उसके बाद नीचे से आगे की तरफ चलिएगा, बीजी पे क्लिक कीजिएगा, इमेज पे क्लिक कीजिएगा। इमेज का जो ब्लर है यहाँ से कम बेस कर सकते हैं, तो आप अपने अकॉर्डिंग देख लीजिएगा। उसके बाद डन पे क्लिक कर दीजिएगा। अब मुझे फोटो में बॉर्डर देना है, देने के लिए बॉर्डर पे क्लिक कीजिएगा। जिस कलर का आप बॉर्डर देना चाहते हैं कलर को सिलेक्ट कीजिएगा और इसका जो इंटेंसिटी है आप यहाँ से कम बेस कर सकते हैं। उसके बाद डन पे क्लिक कीजिएगा। अब इस फोटो का जो साइज है बढ़ा करके आप लगभग 12 से 13 सेकेंड कर लीजिएगा। तो चलिए कर लेते हैं, जैसे कि आप सब देख सकते होंगे कुछ इस प्रकार से 13 सेकेंड कर लेते हैं। अब इसको मुझे सेव करना है। सेव करने के लिए एरो पे क्लिक कीजिएगा, क्वालिटी देख लीजिएगा, एक्सपोर्ट पे क्लिक करके इसको आप गैलरी में सेव कर लीजिएगा। अब इसमें मुझे ऑटो वेलोसिटी इफेक्ट अप्लाई करना है। करने के लिए सबसे पहले आप वीपीएन को ओपन करके कनेक्टेड कर लीजिएगा। कनेक्टेड हो जाने के बाद अगर आपके मोबाइल में Capcut App नहीं है, लिंक दे देंगे नीचे, वहां से आप डाउनलोड कर सकते हैं। उसके बाद इसको आप कट कीजिएगा, फिर से आप गूगल को ओपन कीजिएगा, प्लस वाला आइकन पे क्लिक करके न्यू टैब को ओपन कीजिएगा। सर्च वाला आइकन पे क्लिक करके आपको सर्च करना है I C A L by technical Sujit, कुछ इस प्रकार से लिख करके आप सर्च कीजिएगा। एक नंबर पे जो पोस्ट आएगा उसको आप ओपन कीजिएगा। उसके बाद यहाँ से आप नीचे चलिएगा, नीचे आपको देखने को मिल जाएगा यूज this template, इस पर आप क्लिक कीजिएगा। अगर एड आएगा तो इसको आप कट कर दीजिएगा। उसके बाद यूज टेम्पलेट इन Capcut, इस पर आप क्लिक कर दीजिएगा। यूज टेम्पलेट पे क्लिक करके जिस वीडियो को अभी आप सेव किए उसको आप ऐड कीजिएगा, प्रीव्यू वाला बटन पे क्लिक कर दीजिएगा। नीचे आपको देखने को मिल जाएगा अप्लाइंग स्मूथ स्लो मोशन, तो यहाँ पर आपको वेट करना होगा। प्रोसेसिंग कंप्लीट हो जाने के बाद एक्सपोर्ट पे क्लिक कीजिएगा, save and share to TikTok, इस पर आप क्लिक करके वीडियो को गैलरी में सेव कर लीजिएगा। तो हमें उम्मीद के साथ साथ पूरा विश्वास है कि ये एडिटिंग आप सबको अच्छा लगा होगा। अगर थोड़ा सा भी लगा हो लाइक कीजिएगा, सब्सक्राइब कीजिएगा, बेल आइकन को प्रेस कर दीजिएगा। तो चलिए मिलते हैं अपने अगले वीडियो में।